अब देखिए बात हो रही है सनराइज मिशन के बारे में, इसका फुल फॉर्म है sun radio interferometer space experiment. तो नासा जो है गाइस इसने कहा है कि 2023 के बाद जो है ये मिशन को लॉन्च करेगा सनराइज मिशन। तो नासा का मिशन है ये, ये वाली चीज़ आप ध्यान में रखना PRELIMS के लिए। और इसमें सूर्य जो है वो किस प्रकार से जो जाइंट सोलार पार्टिकल स्टॉर्म्स जो है क्रिएट करता है, रिलीज करता है, उसको समझने के लिए, उसको स्टडी करने के लिए ये सनराइज मिशन नासा का हमें देखने को मिल रहा है। जैसे कि स्पेस के अंदर गाइस सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये एक आती है कि कई बार सूर्य की तरफ से जो है वो विंड ब्लास्ट आता है, यानी कि स्पेस में एक विंड ब्लास्ट आता है, राइट। तो उसके कारण जो है वो हमारी काफी सारी जो सैटेलाइट्स जो मौजूद है स्पेस में, राइट, काफी सारे ऑब्जेक्ट्स, ह्यूमन ऑब्जेक्ट्स जो मौजूद है, तो वो डैमेज होने का उनको खतरा होता है। जैसे कई बार एस्ट्रोनॉट जो है वो मिशन पर जाते हैं स्पेस के, तो उसी समय अगर कोई ये इस प्रकार से सन स्ट्रॉम अगर आ जाए, यानी कि तूफान आ जाए, इस प्रकार से सन ब्लास्ट आ जाए, तो कुछ तकलीफ जो है वो हो सकती है और, और बहुत बड़ा नुकसान जो है वो हो सकता है। तो ये सब चीज़ों को बेटर तरीके से समझने के लिए ये मिशन हम लोग को सनराइज नासा का देखने को मिल रहा है। सिंपल सी चीज़ बस ये आप ध्यान में रखो, राइट। आगे की बात करते हैं। और यहाँ पर गाइस हम लोग PRELIMS एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं, फिर से मैं आपको बता देता हूँ। और मेंस के लिए और डिटेल में अगर आपको पूरे टॉपिक्स पढ़ने हैं तो प्लेलिस्ट अवेलेबल है, डेली बेसिस पर पूरे टॉपिक्स मैं आपको पढ़ाता हूँ। ये रिवीजन सीरीज चल रही है जहां पर PRELIMS 2021 को टारगेट किया जा रहा है। नटूना आइलैंड की बात करें गाइस तो नटूना आइलैंड जो है गाइस ये इंडोनेशिया के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में हमें देखने को मिलता है। और नटूना आइलैंड को जो है वो क्लेम करता है चाइना भी, और चाइना तो ये साउथ चाइना सी पर मौजूद जितने भी आइलैंड्स हमें देखने को मिलते हैं उसको क्लेम करता ही करता है। तो सिंगापुर के पास में ये हम लोग को नटूना आइलैंड देखने को मिल रहा है और इंडोनेशिया के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के अंदर जो है ये आता है, राइट। तो ये इसकी लोकेशन बस थोड़ी सी आप लोग ध्यान में रखिएगा। सेंट्रल गवर्नमेंट ने पास किया है Jammu and Kashmir reorganisation adoption of state laws order 2020 को। ये ऑर्डर डिफाइन कर रहा, कर रहा है कि न्यू डोमिसाइल रूल, मतलब जम्मू एंड कश्मीर में रहने वाले जो निवासी हैं उनके नए नियम जो है वो क्या होंगे, तो इसको लेकर ये हम लोग को ऑर्डर देखने को मिला है। और बताया जा रहा है कि, uh, a person residing in Jammu and Kashmir for at least 15 years will now be eligible to be a domicile of Union Territory. तो जम्मू एंड कश्मीर के अंदर जो व्यक्ति पिछले 15 सालों से रह रहा था तो अब उसे जम्मू एंड कश्मीर का डोमिसाइल जो है वो बना दिया जाएगा। ये वाली चीज यहाँ पर बताई गई है। If a person has studied for a period of 7 years and appeared in class 10th or 12th examination in an educational institution located in UT Jammu and Kashmir will also be considered as the domicile of the UT. तो जो बच्चा जो है, पहली बात तो 15 साल, और जो बच्चा जो है वो जिसने, अ, मतलब 7 सालों के लिए जम्मू एंड कश्मीर में पढ़ाई करी हो और 10वीं क्लास या 12वीं क्लास उसने अटेंड करी हो उस इंस्टीट्यूशन से जो इंस्टीट्यूशन जम्मू एंड कश्मीर के अंदर हमें देखने को मिलता है, तो उस बच्चे को भी जो है जम्मू एंड कश्मीर का डोमिसाइल बना दिया जाएगा। तहसीलदार जो होंगे ये कॉम्पिटेंट अथॉरिटी होंगे वहां के, जो कि डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो है वो, अ, देंगे। पहले जो हुआ करते थे वो डेप्यूटी कमिश्नर हुआ करते थे, उसकी जगह पर अब तहसीलदार को जो है ये पावर दे दी गई है। सेक्शन फाइव ए इस ऑर्डर का ये कह रहा है कि no person shall be eligible for appointment to a post carrying a pay scale for not more than, not more than.
Level 4 unless he is a domicile of UT of Jammu and Kashmir. तो देखो लेवल 4 के ऊपर की जितनी भी जो है वो बताई जा रही है कि जॉब्स जो होंगी वो उन्हीं को ऑफर की जाएँगी जो लोग डोमिसाइल होंगे जम्मू एंड कश्मीर के। और इसी सेम ऑर्डर से केंद्र सरकार ने Jammu and Kashmir civil services special provision act को भी जो है वो रद्द कर दिया है। अब लाइफलाइन उड़ान की बात हो रही है तो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने ये लॉन्च करी है लाइफलाइन उड़ान को, और ये बताया जा रहा है कि it is for domestic and overseas movement of essential cargo. जो एसेंशियल कार्गो जो है ना, जैसे कि मेडिसिन वगैरह इस प्रकार के प्रोडक्ट्स हैं, एसेंशियल प्रोडक्ट्स, तो उनके मूवमेंट के लिए जो है ये सर्विस जो है वो शुरू करी है लाइफलाइन उड़ान। क्योंकि इस समय कोरोना वायरस के समय पर सब कुछ जो है वो बंद हो गया था, बट फिर भी कुछ एसेंशियल कार्गो जो है उनका मूवमेंट हो-, होते रहना चाहिए डोमेस्टिक पर भी और ओवरसीज मूवमेंट भी होना चाहिए। तो इस पर्पस के लिए ये चीज़ की गई, जैसे कि supply of essential medical products जो है वो कंटिन्यू रहे। अब देखिए price monitoring and resource unit की बात करें, पीएमआरयू की बात करें गाइस, तो ये एक रजिस्टर्ड सोसाइटी है, ये काम करती है डायरेक्ट कंट्रोल जो स्टेट ड्रग कंट्रोलर जो होते हैं रिस्पेक्टिव स्टेट्स के, तो उसके अंदर, तो राज्यों के अंदर जो स्टेट ड्रग कंट्रोलर जो होते हैं उसके अंडर ये बॉडी को रखा गया है, price monitoring and resource unit. और नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी के द्वारा इसको फंडिंग प्राप्त है, इसके जितने भी खर्चे होते हैं चाहे वो रिकरिंग हो या नॉन रिकरिंग हो, तो उसके लिए। तो उसके काम क्या होंगे, तो नेशनल प्र-, अ, फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी की मदद करना और स्टेट ड्रग कंट्रोलर की मदद करना, ये इंश्योर करने के लिए कि अफोर्डेबल प्राइसेस में, सस्ते दामों में जो है वो मेडिसिन की अवेलेबिलिटी और एक्सेसिबिलिटी जो है वो रहे, तो ये इंश्योर करना। ये सेमिनार ऑर्गेनाइज करने का इसका काम होता है, प्रोग्राम्स, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स ऑर्गेनाइज करती है, दूसरी इंफॉर्मेशन, एजुकेशन और कम्युनिकेशन एक्टिविटीज में इन्वॉल्व रहती है ये, कि जिससे कि मेडिसिन सभी के लिए जो है वो अवेलेबल हो अफोर्डेबल प्राइसेस में, राइट। तो इस पर ये काम करती है। सैंपल्स कलेक्ट कर, करने का इसका काम होता है मेडिसिन के, एनालाइज करती है डेटा को, कलेक्ट करती है डेटा को, रिपोर्ट तैयार करती है कि, अ, जो मेडिसिन जो है कहीं वो ओवर प्राइस तो नहीं है, उनकी अवेलेबिलिटी है कि नहीं, उससे रिलेटेड जो है वो डेटा तैयार करती हैं, जिससे कि ड्रग प्राइस कंट्रोल ऑर्डर के प्रोविजन के तहत जो है वो कार्रवाई की जा सके, अप्रोप्रिएट कार्रवाई की जा सके। और Jammu and Kashmir union territory जो है गाइस, ये 12वीं हम लोग को स्टेट देखने को मिल रही है या, या हम लोग को टेरिटरी देखने को मिल रही है जहां पर price monitoring and resource unit जो है वो सेटअप की गई है नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी के द्वारा, एनपीपीए के द्वारा। केरला, ओडिशा, गुजरात, नागालैंड, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान और त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश और मिजोरम जैसी स्टेट्स के अंदर ये PMRU price monitoring and resource unit already available है। तो आपको इसके फंक्शन पता होने चाहिए थोड़े से कि ये काम क्या करती है और ये किसके अंडर आती है, तो ये चीज़ भी आप ध्यान में रखना, तो ये चीज़ आपसे पूछी जा सकती है। अब देखो एक आर्टिकल आया था, ये आर्टिकल हमारे PRELIMS के लिए काम का नहीं है। डब्ल्यू टी ओ, एफ ए ओ और यू एन का कहना है कि फूड शॉर्टेज जो है वो बहुत ज़्यादा हमें देखने को मिल रहा है इस दौरान, कोरोना वायरस के समय पर फूड शॉर्टेज जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, राइट, क्योंकि सप्लाई वगैरह बंद था ना, तो ये एक बड़ी प्रॉब्लम थी। अब देखो एथीरोमाइसिन हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन कॉम्बिनेशन, तो अभी जैसे मुझे बहुत ज़्यादा पता नहीं क्यों खांसी वगैरह बहुत समय से थी पोस्ट कोविड, मेरे को भी कोविड हो गया था बट बहुत लंबे समय तक खांसी थी, तो अभी ये एथीरोमाइसिन जो है वो अभी मेरे फादर ने जो है वो मुझे दी है अभी पोस्ट कोविड के लिए। तो अब देखते हैं कि इससे अभी ठीक तो लग रहा है, वैसे काफ़ी इंप्रूवमेंट है। तो it is allowed by Union Health Ministry under severe condition. तो सीवियर कंडीशन में इसको अलाउ किया गया है इस कॉम्बिनेशन को। पहले जो गाइडलाइंस थी गाइस जिसके अंदर कहा गया था कि anti H I V drug ritonavir lopinavir जो है उसका उपयोग किया जाएगा हाई रिस्क पेशेंट में। अब जो है वो उसको हटाकर ये वाली दवाई के उपयोग को करने की बात की जा रही है कि इस दवाई का जो है वो उपयोग करो। ये बेसिकली एंटीबायोटिक है एजीथ्रोमाइसिन, तो ये वाली चीज़ भी आपको थोड़ी सी पता होनी चाहिए। और हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है ऑटो इम्यून डिजीज को ट्रीट करने के लिए, जैसे कि रूमेटाइड अर्थराइटिस, राइट, और इवन मलेरिया को ट्रीट करने के लिए भी किया जाता है। इसका कॉम्बिनेशन जो है गाइस ये काफ़ी सारी कंट्रीज के अंदर ट्रायल के तौर पर चल रहा है। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जो है ये कहती है कि कोविड नाइनटीन जो है उसके अगेंस्ट ये कॉम्बिनेशन जो है वो काफ़ी हेल्पफुल है। अब देखिए taxation and other laws relaxation of certain provision ordinance 2020, ये इसको आपको ध्यान में रखने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये सिर्फ उसके लिए था कि अभी जैसे, जैसे कि बढ़ा दिया गया था, मतलब टैक्स पे करने की जो डेट जो है वो बढ़ा दी गई थी, जून 30 कर दी गई थी, क्योंकि कोरोना वायरस के समय पर लोग बाग जो है वो नहीं कर पा रहे हैं टैक्स वगैरह पे, तो कह दिया गया कि उनको जो है वो कोई वो नहीं मिलेगी, मतलब कि, अ, उनके ऊपर कोई पेनाल्टी नहीं लगेगी, तो ये चीज़ यहाँ पर कर दी गई थी। अब पैट्रियट एयर डिफेंस मिसाइल की हम लोग बात करते हैं, तो यूनाइटेड स्टेट्स ने रिसेंटली भेजी है इराक में Patriot M I M one zero four, ये long range all altitude all weather air defence system हमें देखने को मिल रहा है, राइट। ये basically, basically tactical ballistic missile जो होती हैं उनको काउंटर करने के लिए ये सिस्टम है, और क्रूज मिसाइल को भी और एडवांस्ड एयरक्राफ्ट को भी काउंटर करने के लिए ये सिस्टम हम लोग को देखने को मिल रहा है, एयर, अ, मिसाइल डिफेंस सिस्टम, ठीक है। तो ये चीज़ आप थोड़ी सी ध्यान में रखना। और बाकी इसकी रेंज 70 किलोमीटर की है, मैक्सिमम 24 किलोमीटर की ऊंचाई पर ये ऑपरेट कर सकती है। Track via missile guidance system भी इसके अंदर मौजूद है मिसाइल्स को ट्रैक करने के लिए। एंटी स्मॉग गन की बात करें गाइस तो इसे 12 लार्ज प्रोजेक्ट साइट्स जो दिल्ली के अंदर है वहां पर इंस्टॉल्ड किया गया है। एंटी स्मॉग गन एक प्रकार की डिवाइस होती है जो कि स्प्रे करती है नेबुलाइज्ड वाटर ड्रॉपलेट्स को एटमॉस्फेयर में, जिससे कि एयर पोल्यूशन जो है वो रिड्यूस हो जाए। ये वाटर टैंक से कनेक्टेड रहती है, गाड़ी से कनेक्टेड रहती है, जैसे कि टैंकर होता है ना, टैंकर हमारे घर में आता है पानी भरने के लिए, कुछ उसी प्रकार की व्हीकल से ये कनेक्टेड रहती है। ये पूरी सिटी में जो है वो छिड़क रही है, अ, मतलब वाटर को, जिससे कि डस्ट पार्टिकल जो एटमॉस्फेयर में सस्पेंडेड है, यानी कि जो हवा में, हवा में जो डस्ट पार्टिकल जो है वो हम लोग को देखने को मिलते हैं, वो इस वाटर ड्रॉपलेट के कांटेक्ट में आकर नीचे सेटल हो जाए, जमीन पर गिर जाए, राइट। क्योंकि बहुत सारे ऐसे पार्टिकुलेट मैटर 2.5 हमें देखने को मिलते हैं जो कि एटमॉस्फेयर में रहते हैं और जिसको इनहेल कर लेते हैं लोग और उनको वेरियस रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स जो है वो होने लगती हैं। तो ये वाटर ड्रॉपलेट जो है वो छिड़के जा रहे हैं जिससे कि ये पार्टिकुलेट मैटर जो है वो सेटल हो जाए नीचे, बस और कुछ नहीं, इसलिए ये एंटी स्मॉग गन हमें देखने को मिल रही है, ठीक है। तो सिंपल सी चीज बस ध्यान में रखो आप। अब देखिए Counter cyclical capital buffer CCYB हमें बैंकिंग के अंदर देखने को मिलता है। बैंकिंग सेक्टर को लॉसेस से प्रोटेक्ट करने के लिए ये हमें देखने को मिलता है। तो ये है क्या गाइस? तो इसमें बैंक क्या करती है, अपनी कैपिटल्स को होल्ड कर देती है, राइट, कुछ समय पर। जैसे ही वो देखती है कि उसका जो क्रेडिट जो है वो काफी तेजी से ग्रो कर रहा है, मतलब कि वो उसके लोन जो है वो काफी तेजी से बाहर जा रहा है, तो वो क्या करेगी, एक टाइम पर जो है वो रोक देगी अपने कैपिटल को, मतलब यानी कि उसके पास जो कैपिटल होगा तो उसको वो होल्ड कर देगी, बोलेगी कि इससे ज्यादा जो है वो लोन नहीं देना, जिससे कि कल को अगर किसी प्रकार की सिचुएशन खराब होती है, फाइनेंशियल सिचुएशन, तो एटलीस्ट वो बैंक के पास जो है वो अपना कैपिटल जो है वो रहे। तो बैंक फिर बाद में जाकर इस कैपिटल बफर का उपयोग कर सकती है जब भी, भी कोई भी फाइनेंशियल लॉस वगैरह जब उसको होता है स्ट्रेस पीरियड के दौरान, तो उस समय इस पर्टिकुलर अमाउंट का उपयोग किया जा सकता है। ये रूल पहली बार इंट्रोड्यूस किया गया था बासिल थ्री नॉर्म्स के अंदर, और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है गाइस इसने अभी इंप्लीमेंट नहीं किया है इस सीसीवाईबी को, यानी कि उन्होंने कहा है कि इसको जो है वो बाद में इंप्लीमेंट करेंगे, जरूरत पड़ेगी तो, बट अभी आरबीआई की गाइडलाइंस के अंदर हमें सीसीवाईबी नहीं देखने को मिलती है। अब देखिए विंबलडन को पोस्टपोन कर दिया गया है कोविड नाइनटीन के कारण। पहली बार वर्ल्ड वॉर सेकेंड के बाद पहली बार विंबलडन जो है वो कैंसिल हुआ है। ये ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट्स हम लोग को देखने को मिलते हैं। चार most important annual tennis event है और हर एक टूर्नामेंट जो है वो, अ, दो हफ्तों तक जो है वो चलता है, हर एक टूर्नामेंट। और ये चार हम लोग को टूर्नामेंट्स देखने को मिलते हैं। इसके अंदर ऑस्ट्रेलियन ओपन है और ये मिड जनवरी के समय पर चलता है, फिर फ्रेंच ओपन हमें देखने को मिलता है, विंबलडन हमें देखने को मिलता है और यूएस ओपन हमें देखने को मिलता है। तो ऐसे करके ये टोटल हम लोग को चार टेनिस गेम्स हम लोग को टूर्नामेंट जो है वो ग्रैंड स्लैम हम लोग को देखने को मिलते हैं। तो ये वाली चीज आप थोड़ी सी ध्यान में रखिएगा, राइट। और अब बात करते हैं हम लोग अगस्त्या वनम बायोलॉजिकल पार्क के बारे में। तो क्वेश्चन यहाँ से बनेगा कि ये बायोलॉजिकल पार्क कहाँ पर है, तो आपको ध्यान में रखना है कि केरला के अंदर है और ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हम लोग को केरला के अंदर देखने को मिलती है। 1997 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। ये तिरुवनंतपुरम या तिरुवनंतपुरम जो कि कैपिटल सिटी हम लोग को केरला की देखने को मिलती है, वहां पर ये लोकेटेड है। और नैयार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और पिप-, पिपारा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इसके ये नजदीक हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। तो ये वाली चीज़ है, इसके बारे में एक आपको आइडिया होना चाहिए, डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे बन जाते हैं। अब देखिए United Nation Conference on Trade and Development की यहाँ पर बात हो रही है। 1964 में इसे स्टैब्लिश किया गया था। इसका हेडक्वार्टर हम लोग को जेनेवा स्विट्जरलैंड में देखने को मिलता है। इसका मेन काम यह है कि डेवलपमेंट फ्रेंडली इंटीग्रेशन को प्रमोट करना डेवलपिंग कंट्रीज में, जिससे कि डेवलपिंग कंट्रीज का कंट्रीब्यूशन वर्ल्ड इकोनॉमी में बढ़े।
ये कुछ रिपोर्ट पब्लिश करती है, जैसे कि trade and development report, world investment report, least developed countries report, information and economy report, technology and innovation report, commodities and development report. और recently United Nation conference on trade and development इसने ऑब्जर्व किया कि इकोनॉमिक अनसर्टेनिटी जो आज की डेट में कोरोना वायरस के समय पर जो देखने को मिल रही है, तो उसने 2020 में एक ट्रिलियन यूएस डॉलर का नुकसान जो है वो करवाया है, राइट। और ऑब्जर्वेशन जो था ये world economic situation and prospect 2020 के अंडर देखने को मिला था इस रिपोर्ट के अंदर, जो कि इसी के द्वारा United Nation conference on trade and development के द्वारा रिलीज की गई थी। अब देखिए डेनियल पर्ल मर्डर केस में अहमद ओमर साइद शेख को बरी कर दिया, रिलीज कर दिया। पहले आपको मैं बताता हूं डेनियल पर्ल कौन थे, तो ये भी अगर क्वेश्चन आ जाए तो आपको ध्यान में रखना है। अमेरिकन जर्नलिस्ट थे द वॉल स्ट्रीट जर्नल के। इन्हें किडनैप कर लिया गया था, बाद में इनका सर काट के हत्या कर दी इनकी टेररिस्ट के द्वारा पाकिस्तान के अंदर। 1 फरवरी 2002 में इनकी हत्या हुई थी। और पर्ल जो थे गाइस, ये South Asia bureau chief the Wall Street Journal जो कि मुंबई इंडिया के अंदर थी, वहां पर ये पोस्टेड थे। और अहमद ओमर साइद शेख की बात करें गाइस, तो 7 दिन तक जो है वो इसने, अ, बंदी बना के रखा था लोगों को, आपको पता होगा गाइस। और इंडिया ने एग्री किया था कि 3 मिलिटेंट्स को रिलीज किया जाएगा, मुश्ताक अहमद जरगार, अहमद ओमर साइद शेख उनमें से एक था, और मौलाना मसूद अजहर जो, जो कि हमें देखने को मिलता है कि जैश ए मोहम्मद का हेड हम लोग को नजर आता है। और ये मिलिटेंट जो थे गाइस, इन्होंने तब से लेकर टेररिस्ट एक्शन जो है वो करना शुरू किए, जैसे कि 2002 में किडनैप किया, मर्डर किया डैनियल पर्ल का, 2008 का मुंबई टेरर अटैक जो है उसके मास्टरमाइंड थे ये। और अभी डिसीजन लिया पाकिस्तानी कोर्ट ने जो सिंध के अंदर है, और उसमें छोड़ दिया गया अहमद उमर शेख को, अ, शेख साइद को, अ, जो कि जिसके ऊपर जो आरोप है कि इसने डेनियल पर्ल जो है, जो जर्नलिस्ट है, उसका मर्डर किया था, तो इसको छोड़ दिया गया। तो इसको लेकर इंडिया ने फिर बोला कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स में जो, की जो मीटिंग बैठेगी उसमें इंडिया इस मामले को जो है वो उठाएगा, राइट। अब आगे की चर्चा करते हैं। जियो फेंसिंग ऐप, ये बेसिकली क्वारंटाइन वायलेटर्स, यानी कि जो भी लोग क्वारंटाइन को वायलेट करते हैं तो उनको लोकेट करने के लिए ये ऐप बनाई गई, जियो फेंसिंग ऐप। तो ये चीज़ आपको बस थोड़ी सी ध्यान में रखनी है इस ऐप के बारे में। कोविड नाइन्टीन क्वारंटीन अलर्ट, अ, सिस्टम ऐप भी हमें देखने को मिल रही है। एक पर्सन के मोबाइल सेल टावर, अ, जो होता है ना, एक पर्सन का मोबाइल सेल टावर की लोकेशन जहाँ पर है उसके ऊपर ये रिलाई करती है। ईमेल्स, एसएमएस अलर्ट जो है वो जारी कर देती है गवर्नमेंट एजेंसी को, अगर कोई व्यक्ति जैसे ही अपने रेंज से जो है वो गया, जैसे कि देखो टावर की जो रेंज होती है वो निर्धारित होती है, ठीक है, एक लोकेशन पर एक टावर की रेंज है, अब उस टावर के साथ उसके मोबाइल को वो कर दिया जाता है, लिंक कर दिया जाता है। जिस, जैसे ही वो उस मोबाइल टावर की रेंज से दूसरे टावर की रेंज पे आएगा तो बीप अलर्ट जो है वो सरकार के पास चला जाएगा। तो इस प्रकार का ऐप जो था वो, अ, क्वारंटीन में जो लोग हैं वो वॉयलेट कर रहे हैं तो उनके लिए तैयार किया गया था। और डिपार्टमेंट ऑफ टेली और C dot centre for development of telematics, इन्होंने टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर्स के कोऑर्डिनेशन के साथ जो है वो डेवलप करी थी ये एप्लीकेशन। तो ये वाली चीज़ भी आपको थोड़ी सी पता होनी चाहिए। फिर आ गई हमारी Aarogya Setu app. I don't think कि आपको इसके बारे में अब बताने की जरूरत है, आप सभी लोग जानते हैं कि ऐप जो है वो किस प्रकार से काम करती है। इसके अलावा प्रोजेक्ट प्राण की बात करें गाइस तो इंडिजीनियस वेंटिलेटर इंडिया में बनाया गया वेंटिलेटर है ये वेंटिलेटर प्रोटोटाइप, इसे इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस के द्वारा डेवलप किया गया है, राइट। तो वेंटिलेटर का काम आप जानते ही हैं कि ऑक्सीजन वगैरह पेशेंट को प्रोवाइड कराना, राइट। और वेंटिलेटर प्रोटोटाइप जो है ये मतलब उस मटेरियल से बना है जो मटेरियल इंडिया में ही अवेलेबल है, तो उसमें कहीं से भी हमें इंपोर्ट कराने की जरूरत नहीं पड़ी। नेशनल मॉनिटरिंग डैशबोर्ड कोविड नाइन्टीन के लिए है, जिसका एम ये है कि जो भी शिकायतें होती हैं सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट या यूनियन टेरिटरीज के पास, तो उन शिकायतों का निवारण करना इस बोर्ड के थ्रू थ्रू यानी कि डैशबोर्ड के थ्रू। इसे डेवलप किया है department of administrative reforms and public grievance के द्वारा, डीएआरपीजी के द्वारा, जो कि ministry of personnel public grievance and pension के अंडर आती है, कि जो भी लोग जो है वो शिकायत कर रहे हैं ये शिकायत इस डैशबोर्ड पर कर सकते हैं वो, और उनकी शिकायत का निवारण जो है वो जल्द से जल्द सरकारी अथॉरिटीज करेंगी, स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट करेंगी। ऑपरेशन संजीवनी की बात करेंगे तो Indian air force C one thirty J transport aircraft ये डिलीवर, इसने अभी डिलीवर किया है six point two ton, six point two ton essential medicine को और हॉस्पिटल हॉस्पिटल कंज्यूमेबल्स को, ये मालदीव्स को डिलीवर किया ऑपरेशन संजीवनी के तहत। मेडिसिन के अंदर influenza vaccine, antiviral drug जैसे कि लोपिनावीर और रिटोनावीर हमें देखने को मिली थी, जो कि कोविड नाइन्टीन के पेशेंट को ट्रीट करने के लिए हेल्पफुल हो। तो मालदीव्स को हमने ये ऑपरेशन संजीवनी के तहत जो है वो डिलीवर किया ये। अब देखिए एक्सरसाइज एनसीसी योगदान की यहाँ पर बात हो रही है। नेशनल कैडेट कॉर्प्स एनसीसी का फुल फॉर्म है। इन्होंने हेल्पिंग हैंड जो है वो सिविलियन अथॉरिटीज को ऑफर किया है जो कि लड़ रही है हमारी कंट्री के अंदर कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट, राइट। तो ये अब अब से एनसीसी की भी सर्विस जो है वो एक्सरसाइज एनसीसी योगदान के थ्रू जो है वो देखने को मिली थी कोविड नाइन्टीन को रोकने के लिए। थोड़ी सी बात एनसीसी के बारे में भी कर लेते हैं। चलो, नेशनल कैडेट कॉर्प्स एक्ट हम लोग को ये 31 देखने को मिलता है 1948 का। एनसीसी को जो है गाइस प्रोवाइड किया गया था कैडेट का एक्सपोजर, जहाँ के जहाँ पे बहुत सारी एक्टिविटीज थी कि एनसीसी में जो भी लोग शामिल होते हैं वो सोशल सर्विस कर सकते हैं, डिसिप्लिन और एडवेंचर ट्रेनिंग जो है वो उनको प्रोवाइड की जाती है। एनसीसी सभी रेगुलर स्कूल स्टूडेंट्स के लिए ओपन है, राइट। मे बी शायद आप में से काफ़ी सारे लोगों ने एनसीसी में पार्टिसिपेट भी किया था। मैं जब छोटा था, प्राइमरी में था, मुझे यहाँ तक याद है मेरे स्कूल में स्कूल में स्काउट कैंप हुआ करता था, स्काउट कैंप, तो वो भी एनसीसी का ही हिस्सा है प्राइमरी के लिए। फिर जैसे ही जो लोग सेकेंडरी को ज्वाइन करते हैं तो स्काउट क्लब के बाद वो एनसीसी में ज्वाइन हो जाते हैं। तो मैंने भी, मैं भी था उस एक्टिविटी में। तो रस्सी वगैरह कैसे खोलनी है, कैसे नॉट्स को बांधनी है, कैसे चढ़ना है, तो वो सब चीज़ें सिखाया जाता था। तो स्कूल और कॉलेजेस जो के जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं तो वो भाग ले सकते हैं एनसीसी में वॉलंटरी बेसिस पर अपनी खुद की इच्छा से। मेरी मम्मी थी एनसीसी की लीडर थी। और एक्टिव मिलिट्री सर्विस के लिए कोई भी लायबिलिटी जो होगी वो स्टूडेंट्स के ऊपर नहीं होगी, तो ये वाली चीज़ भी आप थोड़ा सा ध्यान में रखना।
कि ऐसा नहीं है कि एनसीसी के बाद जो है उनको आर्मी में या फिर एक्टिव मिलिट्री सर्विस जो जो है वो ज्वाइन करने को मिल जाए, वो ऐसा नहीं होता। बट हाँ, फिर भी उनका जो सर्टिफिकेशन होते हैं तो उससे प्रायोरिटी वगैरह कई बार मिल जाती है। अब देखो ग्रेस फोर मिशन की यहाँ पर बात हो रही है, gravity recovery and climate experiment follow on mission. तो ग्रेस मिशन का ये सक्सेसर हम लोग को देखने को मिल रहा है। इससे पहले ग्रेस मिशन गया था। आपको ध्यान में रखना है मिशन किसका है, तो नासा का और जर्मनी का, राइट। यूएसए और जर्मनी का ये मिशन हमें देखने को मिल रहा है। यूएसए की तरफ से नासा और जर्मनी की तरफ से GFZ German research centre for geo science. तो ग्रेस मिशन जो गया था 2002 में, तो ये जो मिशन था ये धरती के ऑर्बिट पर जो है वो प्लेस कर दिया गया था इन्होंने इस मिशन को, और ये चेक करता था कि ग्रेविटी में वेरिएशन जो है वो कहाँ कहाँ पर है, उसको मेजर करता था। जैसे कि धरती का सरफेस है, कहाँ पर कितनी ग्रेविटी है, किस किस एरिया पर और किस किस तरीके से ग्रेविटी में चेंजेस आ रहे हैं, तो उसको ऑब्जर्व करता था और हर 30 दिन में अपना एक मैप जारी करके देता था, राइट। <clears throat> और ये ग्रेस एफओ मिशन है, इसका काम भी वही रहेगा, बट ये उसके साथ साथ ये चेक करेगा कि धरती का वाटर मूवमेंट जो है वो किस प्रकार से चेंज हो रहा है, तो धरती के वाटर मूवमेंट को मॉनिटर करेगा, राइट। जैसे कि अंडरग्राउंड वाटर स्टोरेज कितना है, कितना पानी जो है वो बड़ी बड़ी लेक्स में, रिवर्स में, सॉइल मॉइस्चर कितना देखने को मिल रहा है, आइस शीट में कितना पानी है, ग्लेशियर में कितना पानी है, और क्या जैसे कि अगर पानी को ऐड करते हैं समुद्र में, ओशियन में, तो सी लेवल कितना राइज होगा। तो ये सब चीज़ों का डेटा जो है ये निकालने की कोशिश करेगा ये mission. New satellite based, satellite के आधार पर नई जो है वो हर हफ्ते ग्लोबल मैप जो है वो सॉइल मॉइस्चर का और ग्राउंड वाटर का जो है वो जारी होगा। तो ये वाली चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है। तो ये सब चीज़ें बस आपको इस मिशन के बारे में बस थोड़ी सी ध्यान में रखनी है, राइट, कि ये मिशन किनका है और इस मिशन का क्या ऑब्जेक्ट हम लोग को देखने को मिल रहा है, पर्पस हमें देखने को मिल रहा है। अब how COVID nineteen outbreak slipped through China system, China से कैसे कोविड नाइनटीन जो है वो निकला, राइट, मतलब वहां से कैसे बड़ा आ गई है। आपकी आप जानते हैं वुहान में ही हम लोग को देखने को मिला, मिला था कि कोविड नाइनटीन जो है वो पहली बार डिटेक्ट हुआ था, या वहीं से ही मतलब संकेत मिले हैं कि वो निकला है। तो उसको लेकर एक आर्टिकल था जो कि आपके PRELIMS के लिए काम करनी है। ये चीज़ आपसे पूछी जा सकती है, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है। जनवरी 2016 में ये बना था। मल्टीलैटरल डेवलपमेंट बैंक है जिसका मिशन ये है कि सोशल और इकोनॉमिक रिजल्ट या डेवलपमेंट जो है वो एशिया और एशिया के दूर दराज के एरिया पर जो है वो होना चाहिए। तो एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक अगर क्वेश्चन आ जाए कि ये सिर्फ एशिया के डेवलपमेंट के लिए काम करता है क्या, तो नहीं, एशिया प्लस बियॉन्ड, राइट, उसके बाहर भी डेवलपमेंट पर काम करता है ये वाला बैंक। इसका हेडक्वार्टर हम लोग को बीजिंग में देखने को मिलता है। कैपिटल इस बैंक का जो है वो 100 बिलियन यूएस डॉलर के साथ हमें देखने को मिलता है। Equivalent to two third of the capital of Asian Development Bank. तो एशियन डेवलपमेंट बैंक के टू थर्ड कैपिटल और 50% कैपिटल जो है वर्ल्ड बैंक का, तो वो इसमें हम लोग को देखने को मिलता है एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक में, AIIB में।
तो कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए इंडिया ने 6 बिलियन यूएस डॉलर का लोन जो है वो हासिल किया है ए आई आई बी से और ए डी बी से, एशियन डेवलपमेंट बैंक और Asian infrastructure and <clears throat> investment bank. और एक billion US dollar India Covid emergency response and health system preparedness project के थ्रू इंडिया को वर्ल्ड बैंक से फंडिंग मिली है, राइट। तो ये सब चीज़ें आप लोग को इसकी पता होनी चाहिए। नेशनल सिक्योरिटी एक्ट 1980, इस एक्ट के तहत, तहत एक इंडिविजुअल को अरेस्ट किया जा सकता है बिना किसी चार्ज के कितने महीने के लिए, तो 12 महीने के लिए, ये चीज़ ध्यान में रखना, ना कि 6 महीने के लिए। गोल जो है एक इंडिविजुअल को प्रिवेंट करना क्राइम को कमिट करने का, बिल्कुल सही, यही, यही गोल हम लोग को एनएसए का देखने को मिलता है। एनएसए के बारे में पहले भी मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। आर्टिकल 21 क्लॉज 3 और बी जो कॉन्स्टिट्यूशन के हैं, ये अलाउ करते हैं प्रिवेंटिव डिटेंशन को और रिस्ट्रिक्ट करते हैं पर्सनल लिबर्टी को, और स्टेट की सिक्योरिटी और पब्लिक ऑर्डर के तहत रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन के तहत जो है वो रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाता है एक व्यक्ति को, जैसे कि प्रिवेंटिव डिटेंशन भी अलाउड है। और इसके बारे में बाकायदा हम लोग को आर्टिकल 21 क्लॉज 3 बी के अंदर रिस्ट्रिक्टिव, अ, मतलब रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन की यहाँ पर बात कही गई है। अब देखो करुणा इनिशिएटिव, करुणा इनिशिएटिव, तो करुणा का फुल फॉर्म है civil services association reach to support in natural disaster. तो एसोसिएशन के अंदर हम लोग को ऑफिसर सेंट्रल सिविल सर्विसेज के, जिसके अंदर आईएएस हमें देखने को मिल रहे हैं, आईपीएस ऑफिसर्स हमें देखने को मिल रहे हैं, प्लस इंडस्ट्री के लीडर्स देखने को मिल रहे हैं, एनजीओ प्रोफेशनल्स हैं, आईटी प्रोफेशनल्स हैं और काफी सारे हैं। तो ये क्या कर रहे हैं कि ये बोल रहे हैं कोरोना वायरस से लड़ने के लिए ये अपना सपोर्ट जो है वो करेंगे, राइट। <clears throat> आगे की बात करें hack the crisis India hackathon की, तो ये बेसिकली कोविड नाइनटीन से कैसे जो है वो बाहर निकलना है, तो उसके आउटकम्स को फाइंड आउट करने के लिए, उसके सोल्यूशन को निकालने के लिए ये हैकेथॉन जो है वो, अ, लॉन्च किया गया और ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा जो है वो लॉन्च किया गया और इसे MeitY, ministry of electronics and information technology का सपोर्ट है। ग्लोबल इनिशिएटिव का ये पार्ट है, इसे ऑर्गेनाइज किया है हैक अ क्लॉज इंडिया और F I C C I ladies organisation Pune के द्वारा। Personal protective equipment PPE, PPE kit को डीआरडीओ ने डेवलप किया है। बायो सूट जो है, जो कि मेडिकल, पैरामेडिकल और दूसरे जो पर्सनल जो हमें देखने को मिलते हैं जो कि कोविड नाइनटीन से लड़ने के लिए काम कर रहे हैं, तो उन्हें सेफ्टी जो है वो प्रोवाइड कराएगा ये पीपीई किट डेडली वायरस से। तो ये डीआरडीओ ने डेवलप की है ये पीपीई किट। तो ये वाली चीज आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए। इसके अलावा इसके अंदर स्पेसिफिक टाइप फैब्रिक का, यानी कि कपड़ा जो है वो स्पेसिफिक टाइप का है, कोटिंग जो की हुई है वो एक स्पेसिफिक टाइप की कोटिंग की हुई है। डीआरडीओ ने डेवलप करी है ये टेक्नोलॉजीज एरिया को सैनिटाइज करने के लिए, अलग-अलग साइज के एरिया को। Portable backpack area sanitization equipment भी डेवलप किया गया है छोटे एरिया के लिए, और trolley mounted large area sanitize, sanitization equipment ये बड़े एरिया को सैनिटाइज करने के लिए डेवलप किया गया है।
अब एयर क्वालिटी इंप्रूव हुई थी लॉकडाउन के चलते, तो इसको लेकर एक आर्टिकल हमें देखने को मिला था। मतलब पाँच साल <clears throat> मतलब पहले जैसी एयर क्वालिटी थी उस टाइप की एयर क्वालिटी जो है वो, ये पोल्यूशन लेवल की क्वालिटी जो है वो हम लोग को दिल्ली में देखने को मिली थी। तो ये ये वाला जो टॉपिक है ये आपके उसके लिए है, क्या बोलते हैं, मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से। अब सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की बात करें, सीपीसीबी की बात करें, तो क्या ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है सीपीसीबी? तो नहीं, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी हमें नहीं देखने को मिलती है। सीपीसीबी एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, और जो भी स्टैट्यूटरी बॉडी जो होती है गाइस, आपको ये चीज ध्यान में रखना है कि किसी कानून के तहत उसे बनाया गया होता है। तो इसमें इसको बनाने के लिए जो कानून है वो है water prevention and control of pollution act 1974। तो इसके द्वारा जो है वो इसे बनाया गया है, सेटअप किया गया है। 1974 में सीपीसीबी जो है वो सेटअप हुई थी, राइट। और इसके अलावा <clears throat> हमें it coordinates the activities of state pollution control board by providing technical assistance and guidance and also resolve disputes among them. तो ये वाला बिल्कुल काम इसका सीपीसीबी का हम लोग को देखने को मिलता है कि कोऑर्डिनेट करती है ये स्टेट्स के बीच में, राइट, कोऑर्डिनेशन क्रिएट करके रखती है। और इसे 1974 में मैंने आपको जैसे बताया कि water prevention and control of pollution act 1974 के तहत बनाया गया था। तो वन और थ्री इसके करेक्ट आंसर हम लोग को देखने को मिलता है। अब बैसिलस कैलमेट ग्यूरिन बीसीजी वैक्सीनेशन की यहाँ पर बात हो रही है। तो ट्यूबरकुलोसिस के अगेंस्ट जो है ये बीसीजी वैक्सीन जो है वो लगाई जाती है। अब क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि ट्यूबरकुलोसिस की वैक्सीन जो है वो किस प्रकार से कोविड नाइनटीन को फाइट करने में मदद कर रही है। तो बीसीजी वैक्सीन के अंदर एक लाइव बट वीकेंड स्ट्रेन हम लोग को ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया का देखने को मिलता है, जो कि बॉडी के अंदर एंटीबॉडी बनाने के लिए प्रोवोक करता है। तो कुल मिलाकर हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने के लिए ये बीसीजी वैक्सीन जो है वो बॉडी के अंदर लोगों के डाली जा रही थी कि जैसे कि लोगों का इम्यून सिस्टम बूस्ट हो और उसी दौरान अगर कोरोना वायरस हिट कर जाए लोगों की बॉडी में तो लोग जो है वो उनके इम्यून सिस्टम अगर अच्छा होगा तो लोग जो है वो बच जाएंगे। अब राउंड ट्रिपिंग का मतलब क्या है? राउंड ट्रिपिंग तो it refers to money that leaves the country through various channels and make its way back into the country often as foreign investment. This mostly involves black money, इसमें ब्लैक मनी आता है, and is allegedly often used for stock price manipulation. देखो आसान शब्दों में मैं आपको समझाऊं तो हवाला के माध्यम से लोग बाग क्या करते हैं, अपना ब्लैक मनी जो है वो भेज देते हैं यूएसए में। जैसे फॉर एग्जांपल अब यूएसए के अंदर ये क्या करते हैं, इन लोगों ने कोई कंपनी इनकी वहां पर है नहीं, बट इन्होंने क्या किया हुआ है, shell, S H E L L, shell company बना के रखी है। मतलब ऐसी कंपनी जो कि सिर्फ पेपर पर हम लोग को देखने को मिलती है, कागजों पर ये कंपनी हमें देखने को मिलती है। फिर ये क्या करते हैं, यूएस में बताते हैं कि हमारी कंपनी ने प्रॉफिट किया, हमने कमाया और फिर उस कमाई से हम लोग इंडिया के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो इन्होंने क्या खेल खेला, ब्लैक मनी से व्हाइट मनी में इन्होंने कन्वर्ट कर दिया, राइट। तो इसको वो बोलते हैं राउंड ट्रिपिंग। तो राउंड, राउंड ट्रिपिंग ऐसा आ जाएगा कि ये इसका मतलब क्या है, तो आपको ये वाला चीज पता होनी चाहिए कि पैसा जो है वो अलग-अलग चैनल्स के थ्रू जो है वो बाहर गया कंट्री के और फॉरेन इन्वेस्टमेंट के तौर पर कंट्री के अंदर वापस आ गया, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है इस प्रकार से, राइट। जी ए ए आर जो है guys general anti avoidance rule GAAR, तो ये एंटी टैक्स अवॉइडेंस लॉ हम लोग को देखने को मिलता है। इनकम टैक्स एक्ट जो 1961 का है इंडिया के अंदर, उसके चैप्टर टेन ए के अंदर शामिल है और इसे बनाया गया है डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के द्वारा, जो कि डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंस के अंदर आती है। तो देखिए गार एक कंसेप्ट हमें देखने को मिलता है जिसमें पावर दी जाती है रेवेन्यू अथॉरिटीज को हमारी कंट्री के अंदर कि वो डिनाई कर सकती है, मना कर सकती है सामने वाले व्यक्ति के टैक्स बेनिफिट्स को, यानी कि कोई किसी भी ट्रांजेक्शन में अगर किसी व्यक्ति को कोई टैक्स बेनिफिट हो रहा है और अगर अथॉरिटीज को ऐसा लगता है कि वो किसी, किसी भी कमर्शियल सब्सटेंस या फिर consideration other than achieving tax benefit, यानी कि वो व्यक्ति जो है वो किसी भी मतलब कोई इलीगल मींस का उपयोग कर रहा है टैक्स बेनिफिट को हासिल करने के लिए और उसके पीछे कोई भी कॉमर्स वगैरह इन्वॉल्व नहीं है, राइट, तब ऐसे टैक्स बेनिफिट को जो है वो डिनाई किया जा सकता है टैक्स अथॉरिटीज के द्वारा और उसे पावर मिलती है गार से, राइट, गार से, जनरल एंटी अवॉइडेंस रूल से, राइट, जो कि हमारी कंट्री के आईटी एक्ट के अंदर, इनकम टैक्स एक्ट के अंदर हमें देखने को मिलता है। और आईटी डिपार्टमेंट ने जो है वो एनडीटीवी के ऊपर आरोप लगाए थे कि वो जो है वो राउंड ट्रिपिंग फाइनेंसेस में इन्वॉल्व है, तो इसको लेकर ये टॉपिक था, बट ये हमारे काम का नहीं है। मेन जो चीज़ जो थी राउंड ट्रिपिंग से रिलेटेड जो आपको पता होनी चाहिए थी वो चीज़ मैंने आपको बताई। अब मनरेगा, इससे रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं, तो ये मनरेगा कब लॉन्च की गई थी? Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act तो 2005 में लॉन्च की गई थी। ऑब्जेक्टिव इस कानून का ये है कि रूरल एरियाज में, गाँव क्षेत्र में रहने वाले जो लोग हैं उनके लाइवलीहुड सिक्योरिटी उनको प्रोवाइड कराना, मतलब कि वर्क उनको प्रोवाइड कराना जिससे कि इनकम वो जनरेट कर सकें, और एटलीस्ट हंड्रेड डेज की गारंटीड वेज एम्प्लॉयमेंट यहाँ पर प्रोवाइड की जाती है एक फाइनेंशियल ईयर में। और हर एक हाउस होल्ड में जो भी एडल्ट मेंबर हैं वो और, और वो अगर चाह रहे हैं अनस्किल्ड मैनुअल वर्क को करना, वो अगर अपनी इच्छा से चाह रहे हैं तो फिर उन्हें इनरोल कर दिया जाता है और हंड्रेड डेज की उनको गारंटीड एम्प्लॉयमेंट जो है वो प्रोवाइड की जाती है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इसके अंदर क्या है, तो इंडियन सिटीजन होना चाहिए, अट्ठारह साल की उसकी उम्र होनी चाहिए, एप्लीकेंट जो होना चाहिए वो लोकल हाउस होल्ड का पार्ट होना चाहिए, मतलब कि जिस लोकल ग्राम पंचायत में जहां पर वो एप्लीकेशन फाइल कर रहा है तो वहीं पर ही उसका घर होना चाहिए। एप्लीकेंट जो है वो मतलब खुद की इच्छा से जो है वो आना चाहिए अनस्किल्ड लेबर, लेबर वर्क के लिए, मैनुअल लेबर के लिए। और ग्राम सभा और ग्राम पंचायत जो होगी वो अप्रूव करेंगी वर्क को कि कौन से कौन से कार्य जो है वो करना है और मनरेगा के अंदर, और उनको प्रायोरिटी देंगी कि कौन सा काम जो है वो पहले करना है। इसके अंदर ग्राम सभा का क्या रोल होता है, अगर ये आ जाए तो ग्राम सभा निर्धारित करती है प्रायोरिटी को कि काम की प्रायोरिटी क्या होगी। जब भी, भी ग्राम सभा की मीटिंग होगी तो उस समय लोगों से पूछताछ करके, जैसे कि लोग बोलते हैं भाई कुआं बना दो हमारे लिए, या बोल रहे हैं कि नहीं रोड बना दो, तो जो, जो भी यानी कि लोगों का हित है तो उसको देखते हुए, लोगों के इंटरेस्ट को देखते हुए प्रायोरिटी जो है वो सेटअप कर दी जाती है। फिर मॉनिटर किया जाता है मतलब कि किस प्रकार से जो है वो कार्य जो है वो चल रहा है ग्राम पंचायत के अंदर, तो एग्जीक्यूट हो रहा है, तो उसको मॉनिटर करने का भी काम जो होता है वो ग्राम सभा का हमें देखने को मिलता है। अब ग्राम पंचायत क्या काम करती है गाइस, तो ये एप्लीकेशन जो है वो इसके पास आती है रजिस्ट्रेशन के लिए, वेरीफाई करती है कि सामने वाला व्यक्ति ठीक है कि नहीं है, कहीं इलीगल मीन्स के थ्रू तो कहीं वो ये नहीं कर रहा, राइट, मतलब कि इलीगल मीन्स के थ्रू कोई बेनिफिट तो नहीं उठा रहा है इस स्कीम का। जैसे कि वो, क्योंकि बताया ना हमने कि वो लोकल हाउस होल्ड होना चाहिए, तो ये चेक किया जाता है कि भाई वो उस वहीं पर ही उसी जगह का निवासी है कि नहीं है, राइट। जॉब कार्ड इशू किया जाता है, अलॉट किया जाता है काम को पंद्रह दिन के अंदर अंदर, जैसे ही सामने वाला व्यक्ति एप्लीकेशन सबमिट करता है पंद्रह दिन में उसको काम मिलना शुरू हो जाता है, राइट। तो ये चीज़ हम लोग को देखने को मिलती है। अगर बाई चांस पंद्रह दिन में काम मिलना ना शुरू हुआ तो उसकी वेजेस तो पंद्रह दिन में शुरू हो ही जाती है, तो ये वाली चीज़ हमें देखने को मिलती है। इसके अलावा आइडेंटिफाई करना, प्लान करना कि किस प्रकार के काम होंगे, शेल्फ जो होते हैं प्रोजेक्ट्स के उसको डेवलप करना, इंक्लूडिंग निर्धारित करना कि प्रायोरिटी का ऑर्डर जो होगा वो क्या होगा, तो ये सब चीज़ें भी ग्राम पंचायत के रोल के अंदर हमें देखने को मिलती है। अब रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेट गवर्नमेंट की क्या होती है मनरेगा के अंदर, रूल्स बनाना, राइट, कि जो भी स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होती हैं इस, इसके मतलब इस कानून के सेक्शन 32 के तहत जो रिस्पॉन्सिबिलिटी स्टेट को दी गई है उसके तहत ये रूल्स बनाती हैं, डेवलप करती हैं, नोटिफाई करती हैं रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम को स्टेट के लिए, और सेटअप करती हैं स्टेट एम्प्लॉयमेंट गारंटी काउंसिल को भी, जिससे कि जॉब्स वगैरह जो है वो, वर्क वगैरह जो है वो लोगों को मिलती रहे। सेटअप किया जाता है स्टेट लेवल पर मनरेगा इंप्लीमेंटेशन एजेंसी या मिशन को, राइट। इसके अलावा सेटअप किया जाता है state level MNREGA social audit agency को ऑडिटिंग करने के पर्पस के लिए, क्योंकि इसके अंदर मैंडेटरी है कि ऑडिट भी करना है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि पता लगे कि काम अलॉट कर दिया और काम हुआ कुछ नहीं, बस पैसे बांट दिए गए और घोटाला हो गया। तो उसकी प्रॉपर ऑडिटिंग के लिए भी हमें देखने को मिलता है कि ऑडिटिंग अथॉरिटी और डायरेक्टरेट वगैरह जो है वो सेटअप किए जाते हैं। तो वो स्टेट का काम होता है ये सब चीज़ें करने का, और स्टैब्लिश करती है, ऑपरेट करती है स्टेट एम्प्लॉयमेंट गारंटी फंड को भी, वो स्टेट का काम होता है। तो ये सब चीज़ें हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। अब पीआईएल जो है वो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में फाइल हुई थी। क्या डिमांड की जा रही थी कि पूरा वेजेस जो है seven point six crore active job card holder जो है हमारी कंट्री के अंदर मनरेगा के तहत, तो 21 दिन के नेशन वाइड लॉकडाउन जो हुआ था तो उसमें पूरा पैसा जो है वो उनको दे दिया जाए। तो इसको लेकर एक पीआईएल जो है वो सामने आई थी। और पीआईएल में ये भी मेंशन किया गया था कि 100 दिन से वर्क डेज को बढ़ाकर 200 दिन जो है वो कर दिया जाए। तो ये सब चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। आपको मनरेगा के बारे में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने बताए वो आपको ध्यान में रखना है। अब देखो हमारा इम्यून सिस्टम जो है वो किस प्रकार से काम करता है। तो हमारी बॉडी के अंदर immune system bacteria, virus, parasite से हमें प्रोटेक्ट करके रखता है, राइट। और ये मतलब हमारे सिस्टम से उसे रिमूव करता है इस प्रकार से बैक्टीरिया, इन सब चीज़ों को। तो ये वाली चीज़ आपको पता ही है। बट यहाँ पर PRELIMS के लिए आप थोड़ी सी चीज़ ये ध्यान में रखना साइटोकाइन स्ट्रॉम के बारे में।
तो होता क्या है गाइस कि अभी जो कोरोना वायरस जो हम लोग को देखने को मिला तो उसमें हुआ क्या कि इसने हमारे इम्यून सिस्टम को कंफ्यूज किया। ऐसा नहीं कि हमारे इम्यून सिस्टम ने एंटीबॉडी जारी नहीं करी जैसी कोरोना वायरस बॉडी के अंदर एंटर हुआ, एंटीबॉडी तो जारी हुई हमारी, रिलीज हुई। और आपको एक चीज और मैंने पढ़ाई थी, आपको याद हो तो, जैसे ही एंटीबॉडी रिलीज होती है तो एंटीबॉडी का काम होता है जाकर अटैक करना, ठीक है। एंटीबॉडीज का काम होता है जाकर अटैक करना, मतलब कि एक ऐसी, मतलब बंदूक से हम बोलते हैं ना, बंदूक से गोली निकलती है तो वो लगती ही लगती है, तो बिल्कुल सेम काम इसका यही होता है। तो ये क्या करता है कोरोना वायरस हमारी एंटीबॉडीज को इस प्रकार से कंफ्यूज करता है कि हमारी एंटीबॉडी हमारे खुद के ही जो सेल्स हैं, एक्टिव सेल्स हैं, उन्हीं को ही नुकसान पहुंचाने लगती है, उन्हीं पर ही अटैक करने लगती है। तो साइटोकाइन स्टॉर्म जो है वो यही है, it is an over production of immune cells. हमारे इम्यून सेल्स जो होते हैं उसको वो ओवर प्रोड्यूस हो जाते हैं और they are and they are activating compound that is called cytokine, which in a flu infection is often associated with a surge of activated immune cell into lungs. जैसे कि कोई भी ऐसा इन्फेक्शन हुआ जिसमें बहुत भारी मात्रा में ये एंटीबॉडी जो है या फिर ये साइटोकाइन जो है वो रिलीज हो गए। अब साइटोकाइन रिलीज हुए तो ये कहीं ना कहीं तो हिट करेंगे ही करेंगे, तो ये एक्टिव सेल को जो है वो नुकसान पहुंचाते हैं। और इसके कारण हम देखते हैं कि इवन जैसे कि लंग्स की हम बात करें तो लंग्स के अंदर इन्फ्लेमेशन हो जाता है, फ्लूइड पानी जो है वो भर जाता है, क्योंकि ये भारी मात्रा में जो है वो रिलीज हो जाते हैं और इवन पेशेंट जो है उनकी मौत तक हो जाती है, क्योंकि ये खुद के अपने सेल को जो है वो नुकसान पहुंचाने लगते हैं। और ये कब होता है साइटोकाइन स्टॉर्म? तो एक इन्फेक्शन के तहत, ऑटो इम्यून कंडीशन के तहत हमें देखने को मिलता है कि जब वो होता है। और इवन जो ऑटो इम्यून डिजीज होती है, दूसरी डिजीज होती है ना, जैसे कि मुझे खुद को ही एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस, इसमें मेरे खुद के ही सेल्स जो है वो मुझे ही अटैक करते हैं, राइट। तो वो वाली चीज है। तो वही सेम चीज कोरोना वायरस के अंदर भी हम लोग को यही देखने को मिली थी। और साइटोकाइन स्टॉर्म जो है it is not exclusively to corona patient, यानी कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ कोरोना पेशेंट को ही होगा साइटोकाइन स्टॉर्म। जैसे मैंने आपको बताया कि ये वाली चीज जो होती है वो दूसरी जो डिजीज होती है उसमें भी होती है, जैसे कि एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस, रूमेटॉइड अर्थराइटिस। तो ऐसी डिजीज में ये साइटोकाइन स्टॉर्म जो है वो एक मेन रोल प्ले करता है कि इतनी ज्यादा मात्रा में एंटीबॉडी रिलीज हो जाती है कि वो खुद ही खुद ही की बॉडी में जो है, यानी कि खुद ही के जो एक्टिव सेल्स हैं उनको नुकसान पहुंचाती है, राइट। तो ये वाली चीज़ है।